मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे का अचानक मुंबई तबादला होने के बाद आम नागरिकों से लेकर राजनीतिक और सामाजिक संगठनों में नाराजगी व्याप्त है। दोस्त के अंदर जाने के बाद शौचालय की कुंडी बाहर से बंद करने का मामला इतना तूल पकड़ गया कि युवक की जान चली गई। मृतक का नाम शुभम था। घटना 24 अगस्त की रात हुई। आरोप है कि दोस्तों ने ही चाकू से हमला कर दिया। रामटेक थाना अंतर्गत मनसर कांद्री के बीच NH 7 पर मालगाड़ी से एक कार MP 22 CA 2555 का टकरा गई। इसमें 2 लोग घायल हो चुके हैं। रेलवे क्रॉसिंग से मालगाड़ी कांद्री माइन जा रही थी, जबकि कार जबलपुर की ओर से आ रही थी। यह घटना 26 अगस्त की रात करीब 12 बजे की है। लकड़गंज क्षेत्र के जुना बकड़गंज दादाजी धुने वाले चौक निवासी चेतन सोनबाजी नागपुरे ने अपने घर के शौचालय की खिड़की में तार बांधकर फांसी लगा ली। घटना 26 अगस्त की है। आत्महत्या के कारणों की जानकारी नहीं हो पाई। बम्बई हाईकोर्ट की nagpur खंडपीठ ने गुरुवार को student rights association of India को आदेश दिया कि कोविड-19 संक्रमण की वजह से महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग परीक्षा केंद्र अपनी सुविधा के अनुसार बदलने की अनुमति पाने के लिए महाराष्ट्र प्रशासकीय प्राधिकरण मैट के पास गुहार लगाए। बम्बई उच्च न्यायालय की nagpur खंडपीठ ने Central India Institute of Haematology and Oncology को कोविड अस्पताल घोषित करने व अस्थायी रूप से इनकार किया है। इसके लिए इंस्टीट्यूट के प्रमुख डॉक्टर अविनाश पोफली ने याचिका दायर की है। nagpur में कोविड मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। अब कलमना की कृषि उत्पन्न बाजार समिति के मार्केट परिसर में भी कोविड का प्रवेश हो चुका है। बाजार के 100 से ज्यादा लोग संक्रमित होने की जानकारी है। इसमें व्यापारी, आड़तिया, हमाल और कर्मचारियों का भी समावेश है। मृत्यु के 5 कारणों में हृदय विकार एक प्रमुख कारण है। जिन मरीजों का हृदय बेकाम हो जाता है उनके लिए प्रत्यारोपण ही अंतिम पर्याय रहता है। राज्य में पुणे, मुंबई और औरंगाबाद, nagpur के निजी अस्पतालों में हृदय प्रत्यारोपण की सुविधा है, लेकिन शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पतालों में सुविधा उपलब्ध नहीं हो सकी है। गणेश विसर्जन के लिए 3 से 4 दिनों का ही समय बचा है। ऐसे में मनपा की ओर से गणेश विसर्जन की तैयारी शुरू कर दी है। मनपा की ओर से विसर्जन के लिए आपके द्वार व्यवस्था की गई है। इसके तहत मनपा द्वारा लोगों से घर में ही गणेश मूर्तियों का विसर्जन करने की अपील की गई। corona काल में मामूली तबीयत भी खराब हो जाए तो लोगों का टेंशन बढ़ जाता है। इस बीच अनेक निजी अस्पतालों द्वारा मरीजों को भर्ती नहीं करने संबंधी शिकायतें मिलने लगी है। इस संबंध में प्रशासन द्वारा ध्यान नहीं दिए जाने का नतीजा है कि कई लोग इलाज नहीं मिलने की वजह से ही दम तोड़ रहे हैं।